Hello friends, welcome to our YouTube channel. दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको सिखाने जा रहा हूं जो कि बहुत ज़्यादा ट्रेंड में चल रहे हैं, वो चल रहे हैं लेस वाली कुर्तीज़। तो दोस्तों, आप एक लेस लगा के किसी भी प्लेन कुर्ती का लुक बिल्कुल बदल सकते हो। आज की वीडियो में भी आपको यही सीखने को मिलेगा। केवल एक लेस लगा के आप खुद क्रिएटिविटी करके किसी भी प्लेन कुर्ती को डिज़ाइनर बना सकते हो। और फ्रेंड्स, साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं, अगर आप स्टिचिंग का शौक़ रखते हो, घर बैठ के सिलाई सीखना चाहते हो, तो आप हमारा ऑनलाइन स्टिचिंग कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हो। स्क्रीन के ऊपर आपको दो नंबर दिखाई दे रहे होंगे, इन नंबर पर कॉल करके आप पूरे कोर्स की डिटेल्स ले सकते हो। तो फ्रेंड्स, अब शुरू करते हैं आज की वीडियो और सीखते हैं कुछ नया। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हो, मेरे पास ये एक सिंपल बिल्कुल प्लेन कुर्ती है, इसकी मैंने कटिंग कर रखी है। इसका आगे का हिस्सा है और ये है इसका पीछे वाला भाग, इसमें मैंने इस प्रकार से गोल गले की कटिंग कर रखी है और ये इसकी बाजू हो गई। अब इसमें दोस्तों हमने सबसे पहले बनाना है वी गला। तो वी गला बनाने के लिए सबसे पहले आपको एक बुकरम का टुकड़ा लेना है और इस पर आपको मार्किंग करनी है। वी गले की कटिंग कैसे करनी है ये देखें, इधर से आपको दूरी रखनी है तीन इंच, ठीक है, और गले की जो लंबाई रखनी है वो रखनी है आपको सात इंच। ये एक बिल्कुल मीडियम साइज़ का गला बनेगा। इस प्रकार से देखिए, सात इंच पे निशान लगा दिया और ये मैंने तीन इंच पे जो निशान लगाया था इस प्रकार से बिल्कुल सीधा करेंगे। ये हमारा एक सांचा बन चुका है। अब इस सांचे में आप जिस भी शेप का गला बनाना चाहते हो बना सकते हो। हमने बनाना है बिल्कुल सिंपल वी गला, तो उसके लिए आपको क्या करना है, ये देखिए इस प्रकार से इसको रखना है इधर, यानी कि जो स्केल है स्केल को बिल्कुल इधर रखेंगे, बिल्कुल कॉर्नर से कॉर्नर मिलाते हुए, और बिल्कुल सीधी एक लाइन ड्रॉ करनी है इस प्रकार से। बिल्कुल सिंपल वी गले की शेप बन चुकी है। अब आपको क्या करना है, ये देखिए इस प्रकार से बिल्कुल सिंपल है। यहाँ पर हमने ये वी गले की कटिंग कर ली है और इसके अलावा ये नीचे हमने एक्स्ट्रा थोड़ा कपड़ा रखना होता है, यानी बुकरम का जो एक्स्ट्रा जो मार्जिन है लगभग एक इंच के करीब होना चाहिए। ये देखें तो आप देखें गला जो है हमारा इस प्रकार से जो वी गला है हमारा कट चुका है, ठीक है। अब ये जो गला मैंने काटा है दोस्तों, जैसे हम नॉर्मल गला बनाते हैं उस प्रकार से इस गले को हमने बना लेना है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो जो वी गला था वो मैंने बना लिया है। नॉर्मल गले की तरह इस गले को हम बनाते हैं, कोई स्पेशल इसमें कुछ भी नहीं होता। अब इसमें क्रिएटिविटी हमें क्या करनी है, बिल्कुल सिंपल प्लेन सूट है। अब इसमें फ्रेंड्स आप अपनी चॉइस की कोई भी लेस लगा सकते हो। फिलहाल मेरे पास जो इसमें लेस मैं वाइट कलर की लेस लगाऊंगा, क्योंकि इसके अंदर जो डॉट्स बन रहे हैं, जो ये फ्लावर बन रहे हैं ना, ये वाइट कलर के हैं। तो ये देखिए इस प्रकार से मैच करते हुए ना इस लेस को हम यहाँ पे लगाएंगे। आप वाइट कलर में और भी कोई किसी भी डिज़ाइन की लेस लगा सकते हो। इस लेस को लगाना बहुत ही आसान है। सिंपल वी गले में इस लेस को हम इस प्रकार से लगाएंगे। कैसे लगाना है आइए चलते हैं मशीन पर। तो फ्रेंड्स ये देखिए बिल्कुल सेंटर में इस प्रकार से आपको सिलाई लगानी है। पर इस प्रकार से इस लेस को फोल्ड करना है आपको। यहाँ पर एक बनाना है ट्रायंगल, ये देखें इस तरह से।
तो दोस्तों गले में मैंने इस प्रकार से बहुत आसान तरीके से लेस लगा ली है। अब आपको क्या करना है, अब इसमें और अच्छी क्रिएटिविटी डिज़ाइन करने के लिए आपने इस सूट को इस प्रकार से पकड़ लेना है। ये देखें, ठीक है, बिल्कुल सीधा रखना है इसको, जैसे इसको मैं सीधा रखा है मैंने, बिल्कुल बिल्कुल बराबर रखते हुए नीचे से ऊपर सारे पल्ले बिल्कुल आपस में मिला लें। ये देखिए, अब इनको मिलाने के बाद आपको जो अगला स्टेप उठाना है वो क्या करना है। अगला स्टेप उठाने के लिए फ्रेंड्स आपको ज़रूरत पड़ेगी एक स्केल की। ये देखिए मेरे पास सीधा एक स्केल है। अब इस स्केल की मदद से एक सीधी लाइन ड्रॉ करनी है। यहाँ से जो आपको दूरी रखनी है वो रखनी है आपको चार इंच। ये देखिए चार इंच की दूरी पर इस प्रकार से आपको एक लाइन ड्रॉ करनी है। इसको थोड़ा डार्क कर लेते हैं इस प्रकार से। देखिए इस लाइन को थोड़ा मैं डार्क कर लेता हूँ अच्छी तरह से। ये सीधी लाइन मैंने ड्रॉ करी है तो ये वाली। अब इस लाइन के ऊपर आपको लेस लगानी है, लेकिन इस लेस को लगाने से पहले आपको उसमें थोड़ा सा घुमाव और देना है। ये घुमाव आपको कहाँ पर देना है, आपको ये कमर की फिटिंग का निशान दिख रहा होगा ये वाला, ठीक है, और इसमें जाके आपको मिलाना है। अब ये घुमाव मिलाने के लिए आपको क्या करना है, ये अच्छा ये जो लाइन है ड्रॉ कहाँ तक करनी है इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। ये देखिए यहाँ से लेकर यहाँ तक जो ये शेप होती है, जितनी भी आपकी कमर की शेप है, चौदह पे आ रही है चाहे पंद्रह पे आ रही है, ये तो सीधा लाइन हो गई ये वाली, ठीक है। इस लाइन से नीचे आपको लगभग साढ़े चार इंच पर इसको बिल्कुल सीधा लाना है और फिर यहाँ से आपको घुमाव देना है इस प्रकार से। देखें, ये देखें इस प्रकार से घुमाव देना है और इस घुमाव को जाके कहाँ मिलाना है आपने, इस कमर वाली शेप में। ये देखें इस तरह से ये मैंने एक तरफ इस प्रकार से चौक से लाइन ड्रॉ कर ली है। अब सेम इसी प्रकार से आपको इस निशान को दूसरी तरफ भी लगाना है। तो दूसरी तरफ लगाने के लिए आपको क्या करना है, इसको आपने इस प्रकार से पलट लेना है। ये देखें इस प्रकार से बिल्कुल बराबर रखना है। बराबर रखने के बाद आपका जो निशान है एकदम परफेक्ट आ जाएगा। उसके लिए आपको क्या करना है, इस प्रकार से देखें चौक से आपको जो है निशान जो लगाए थे ना मैंने, वो सारे के सारे उभर के आपकी इस तरफ आ जाएंगे। हालांकि आपको ये जो निशान है काफ़ी हल्के हल्के नज़र आ रहे होंगे, लेकिन इन निशानों को आप इस प्रकार से डार्क कर सकते हो। देखिए ये जो निशान मैंने डार्क कर लिए, बिल्कुल सीधी लाइन करनी है इस प्रकार से। अब ये जो मैंने मार्किंग करी है ना, इस मार्किंग के ऊपर आपको लगानी है लेस। तो लेस लगाना बहुत ही आसान है, एक सिलाई में ही लेस लग जाएगी। देखिए यहाँ से शुरुआत करेंगे इस लेस की। इस लेस को हम यहाँ पर रखेंगे और इस प्रकार से इसके ऊपर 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 रखते हुए ना, ये देखिए सीधी आसानी से ये लेस लग जाएगी। इस लेस को पहले मैं लगा लेता हूँ और उसके बाद आगे का जो इसमें जो डिज़ाइन बचेगा उसको कैसे कंप्लीट करना वो भी मैं आपको बताता हूँ।
तो फ्रेंड्स, गले में मैंने लेस लगा ली है और इस प्रकार से जो चौक से मैंने निशान लगाए थे वहाँ पर भी मैंने लेस लगा ली है। आगे का गला कंप्लीट है, पीछे के गले में भी रेप पट्टी लगा के इसको मैं कंप्लीट कर लेता हूँ। साइड की फिटिंग कर लेंगे, उसके बाद इसके जो साइड के जो चाक रहेंगे ना, ये चाक पर भी हम लेस लगाएंगे। पहले ये काम मैं पूरा कर लेता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हो कुर्ती का काम है जो लगभग कंप्लीट हो चुका है। बाजू भी इसकी मैंने अटैच कर ली है, बाजू के आगे भी इस प्रकार से मैंने लेस लगा ली है और ये जो लेस मैंने लगाई है वो इस तरीके से मैंने आपको पहले बता ही दिए। अब इसमें केवल एक जगह हमने लेस और लगानी है, वो कहाँ पर लगानी है, वो लगानी है इसके साइड स्लीट्स पर, जो कि बहुत आसान है इस प्रकार से, क्योंकि जब ये लेस यहाँ पर लग जाएगी ना तो इस सूट का बिल्कुल लुक एकदम चेंज हो जाएगा। तो पहले साइड के जो चाक है इन पर मैं लेस लगा लेता हूँ, उसके बाद इसको पहनने के बाद इसका जो फाइनल लुक आएगा कैसा आएगा वो भी आपको मैं दिखाता हूँ।